का भोटाला सामने में आया है तो निश्टित रूप से देश के प्रधान मंद्री देईमान भी है कमीशन खोर भी है देश के वो चौकीदार नहीं है देश में हर चीज में उनकी भागेदारी और हिस्तेदारी है इसी सब के विरोध को लेकर आज कॉंग्रेस पार्टी ने जी ने देश के साथ विश्वास घात किया है देश की शुरक्षा जिन विमानों के जरीय होनी थी उन विमानों की खरीदी में रश्टा चाह और पोटाला किया है 2012 में जब डॉक्टर मनमोहन सिंग जी प्रधानमंत्री थे यूपीए की गौश्मेंट थी तब प्रांस की राफेल कंपनी के साथ ये राफेल विमान के लिए ये सौदा तैह हुआ था 126 विमान खरीदे जाने थे एक विमान की कीमत 540 करोड तैह हुई थी 2015 में नरेंद्र मोदी जी ने 126 विमान घटाकर विमानों की संख्या 36 कर दी जो एक राफेल विमान 540 करोड में खरीदा जाना था उसकी कीमत बढ़ाकर उन्हेन 1160 करोड कर दी एक विमान पर 1100 करोड से जादा का भ्रष्टाचार किया है और भ्रष्टाचार तो भ्रष्टाचार जो टेक्निकल व्यक्ति सक्षम नहीं है जिसने कभी कोई हवाईजास से संबन्लित कोई काम नहीं किया हो अपने दोस्त व्योगपती मित्र श्री अनिल अम्मानी जी जिनोंने दो हफ्ते पहले इस बील से अपनी रिलाइंस डिपेंस नाम की कंपनी बनाई थी उसको इसका ठेका दे दिया जबकि मनमौन सिंग जी ने एचेल कंपनी को ठेका दिया था और ये तैह हुआ था कि 18 विमा है वो एचेल कंपनी तयार करकर देगी तो ये देश की सुरक्षा से खिलवाण है इसमें ध्रश्काचार है देश के साथ देश की जंता के साथ बहुत बड़ा धोका और अन्याय है और जो नरेंद्र मोदी अपने आपको देश का चौकीदार बताते हैं वही देश के देश अध्यक्ष मानी श्री भूपेश बखेल जी ने हर जिले में धरना प्रदर्शन करने का आयोजन करने का एक कार्क्रम हम सभी कारकरता साथियों को दिया है इसी के संदर्व में आज विलासपुर जिले में ये कार्क्रम संपन हो रहा है और मैं अपने साथियों के साथ इस धर्ना प्रदर्शन में शामिर होने के यह उपस्तित हुई है